Recently RBI ने 5 इंडियन बैंक्स, SBI, ICICI, HDFC बैंक, YES बैंक और IDFC First बैंक को shortlist किया है ताकि ये 5 बैंक्स देश में डिजिटल करंसी के इस्तमाल की टेस्टिंग कर सकें ये 5 बैंक, NPCI और RBI के साथ मिलकर कुछ गिने चुने कस्टमर्स और मर्चेंट्स को ट्रेड करने के लिए डिजिटल रुपी की सर्विस प्रोवाइड करेंगे RBI already कुछ government banks, government companies और कुछ private companies के साथ wholesale market में डिजिटल रुपी के pilot project पर काम कर रहा है ये pilot project ये जानने के लिए चलाए जा रहे हैं कि क्या digital रुपी current technology पर काम कर सकता है या किसी नई technology की ज़रुरत है इन दोनों retail और wholesale digital रुपी के अलग-अलग purpose हैं जैसे retail digital currency देश की सारी population यूज कर सकेगी और वही wholesale digital currency कुछ selected financial institute सी यूज कर सकेगे ये digital currency ब्लोकचेन टेकनलोजी पर बनी हुई है जिस वज़ा से इंडिया के लावा काफी दूसरी countries भी इस technology को launch करने का plan कर रही है ताकि countries की cash पर dependency खतम हो सके